हेलो ब्रेवान मैं आपके यूटूब चैनल वंदे मातम 2.0 में तो आज के सीरी में हम कभर करेंगे यूपी तीपल सी आपका यूपी तीपल सी आपका पेपर है 15-16 अटूबर में उसके रिलेवेंट में प्रेक्टिस करवा रहा हूं तो अभी तक मैं टोटल 6 से प्रेक्टि सीवाली में तो चलिए स्टार्ट करदें आपका पहले वेडियो करना तो सलिए पहला के आपका देखने को मिलता है है किस आधार पर है किस पर आधारी थेुड़ थे भारत का जो राश्टे-panĩ राष्टे-pan टेक्त किस पर आधारी काउन सा है आपका साह खालीद हवाई अद्दा रियाद में है उसके बाद आपते हैं इस राइल की राज़णी आपकी कौन सी तो इस राइल की कैपिटल यह जिरूसलम यह जिरूसलम भी लिखा रहे गए सब्सक्राइब नाम से जाना आथा कि चोल सामराज का सही प्रसासनिक प्रभागों का और रोही करम है तो प्रफागों का और वही क्राम है यानि आपका छोटी से बढ़ता हुआ तो पहला होगे मंदलम होगे दूटा वलनाडू होगे तीसा कुर्रम होगे यहां पर देखने को राइट मिल जाएक शिक्स का ओप्सन ए है मंदलम वलनाडू कुर्रम उसके वाद साथ है का है लाइक पेक्ष आंधुलन का प्रथम अंदुलन हुआ था संफ मिलेन हुआ था और यह इसका जो है स्याद कुछर है क्यों है अक पिसे आपका यह जेगा मुस्ट इंप्सक्राइग फार्द लंदन में तो यह से नमबर संग में सर्व प्रफम हिंदी में यह युए नुम में यूनाइट नेशन और रिचुके हैं और इनका निदन होचुका है तो नहीं भारत के जो प्रधानमदी रहे चुके थे अटल विया रिवास पी इन्होंने सेजिक तो राश्ट्र संगे में सर्व प्रथम जो हिंदी भासा देने वाले पहले ब्यक्ती थे उसके नाइंतर नंबर का क्वेश्चन है कि सुटिजर लेंड का जो राश्ट्रिय विधान मंदल को क्या कहते हैं तो नियसके इसका ऑप संदी दी देखने को रैट मिल जाएगा उसके आपका है दसबान स्टीट आपका कहा पेस्टिट जो इंडिया के मूंबई यानि मानगर मूंबई में सेट्विजे सामराज के बिरुद्ध 9 सेनिक अभ्यान क्यों किया था तो आपका उप्शन C यहां पर देखने को राइड मिलेगा दच्छड पूर्वी एसिया के साथ होने वाले भारते ब्यापार के मार्ग से और ओधों को समाप्त करने तो उन्होंने वो किया था तापका 11 का उप्शन C आपका बिल्कुल देखने को राइड मिल जाएक उसका 12 नमबर गुश्चन है कि चोल सामराज के पतन के लिए मुख कारण क्या थे तो चोल सामराज के जो पतन था य चोलों की बित्तियों अन्य संसादनों में कमी हो गई थी बी ए चोल सामराज की सीमाओं पर इस्तित चोल मंडलों को पडोसी राज्यों में आदमसाद कर लिया गया था और कृषी जन संकटयों अधिकारी तंत्र या चोल सान नौक और साही द्वारा जंता के सोशड के अहमदाबाद इस्तित जो है आभाई घाट वो किसकी समाधिय अस्तल है तो आपका मोरार जी देशाई की समाधिय अस्तल कहां पर बनी है तो एहमदाबाद देनी गुज्रात के अहमदाबाद में और किस नाम से जाना जाता है उसको क्वेश्चन नंबर 14 थे 14 नंबर का क्र फुट्टिंद का राइट एंसरं हो जाएगा विप्टिंद नंबर का Typically सरवादिक जल संख्या वाला देष कुझ सा है तो आपकai यह आपका good bail अबीजिक कोस snacks बंदा है आसान question मुनता है कि सरवादिक जल संख्या वाला देष तो चीन हो आपका पहले नंबर के चीन का अस्थाना आता है फिर दूसरी नंबर कुन सा आपका इंडिया है अपना इंडिया हो दाएगा तो फिप्टींद का उपसंसी बिल्कुल देखने को राइट मिल जाएगा उत्वाद 16 16 नंबर को जाने कि भारत के बिदेशी बिन में समय का प्रत सब्सक्राइब आपका और इसकी स्थापना का हुई थी तो 1935 में इसके स्थापना हुई थी उसके बाद 17 स्पेन का राष्ट्री खेल है यानि स्पेन का जो है नेशनल प्ले कुन सा है तो आपका कुन सोधाएगा जो सांड की लड़ाई देखने को मिलती है आपका टीबी म देखने को मिलते हैं तो इसी अंड्रामा पुस्तक के लिखक आपके कौन है तो गुनार मेडल जी है एटींद का आपका और राइट हो जाएगा उसके बाद 19 नंबर के क्वेश्चन है कि इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लिखक आपके कौन है इंडिया विंस आपके पुस्तक के लिखाए मौना अब॑ल कलाम आजाद उसके वीस नंबर की विखक शनम के कोन है तो आपका बरूनी के द्वार लिखी गई है आपकी साहना मा उसके बाद 22 नमबर को साइन है कि चीनि आत्री किसके शसनकाल में भारत आया था तो यहां पर तो चिन यहां पर चंदली के साहसनकाल में भारत आया था उसके बाद 23 में के सांक हिन पर अतना है। उसके बाद नम्म्र का गुरु नानक दिव का जन्म कब हुआथा तो आपक सांकर। तो गुरु नानक दिव का जन्म कब हुआ था ? तो आपका 1469 एनि उप्शन A24 का बिल्कुर राइड हो जाएगा 1469 में हुआ था आपका गुरु नानक दियो जी का जनम हुआ था उसके बाद 25 नमबर का कुश्चन है कि सुराज पार्टी के संस्थापक कौन थे तो सुराज पार्टी के संस्थापक का अपके कौन थे तो मुतिलाल नहरू और कौन से थे चितरनजन दास तो थे आपका हो जाएगा भारती राष्ट्रे कॉंग्रेज और मुस्लिम लीग ने लखनू में कब एक समझोते पर हस्ताक्षर की थे तो आपका वर्ष 1916 में उसके बाद अगला बिहार को बंगाल से अलग करके एक प्रथक प्रांत कब बनाया गया था उसके बाद नालंदा महाविहार नालंदा महावियार का निर्मार जो है घब्ध महावियार का एपका निर्माड वह था वो गुप्त के सासनकाल में वहा था युप्त काल में वहीं वहा था 29th नमबर गोषटBack29 की नमबरकर कोषटेना है कि भारत की संसद में कोनल कनल सामिल में आपको क सानषड कौन वह देखने को मेंने द्रस बात्य और राश्टरपति यह नहीं अपके लोगसबहा एक सदन ओगया दूसरा राश्टरपति तीसरा राश्टरपति भारत की संसद में चुनाव कौन करता है तो संसद के दोनों तो सब्सक्राइब करता है तो भाते संसद के दोनों सब्सक्राइब करता है तो लोग सब्सक्राइब उनकी दुनों की अधिक्षता करते हैं इसका 32 को क्षण नियुद्ध्र के मद्ध अधिक से कितने दिनों का अंतर हो तकता है तो आपका छे माह का श्यमार का अंतर होता है 32 निध्या श्य। बी यहां पर देखने को राइट में जाएगा राष्ट्रपती होता है तो 33 का उप्षन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा उसके बाद 34 नंबर गोश्चन है यह भारते संभिधान द्वारा कार खानों और खानों में ऐसे बच्चों को रोजगार देना वर्जित किया गया है 35 नंबर गोश्चन है कि आपर संस्ता दी हुई है और राष्टी करण दिया हुआ यानि सही का सही से मिलान करवाना है संस्ता कब स्थापना उसकी हो गई थी तो आपको पहला था RBI दूसरा SBI और तिसरा PNB तो RBI के स्थापना कब हुई थी राष्टी करण वर्थ तो आप की यह सही हो जाएगी आपका उनिस फच्पन विकिया गया था उसका प्यंदी के स्थापना उनिस जहां पे लेकिन एक दो सही दिया हुआ है तो आपका राष्टी करण पूश रहे था निश्चन के कोई विधैक धन विधैक है या नहीं इसका निरने कौन करता है तो कोई ग्यात हीं इन विधैक विधैक है या नहीं इसका निरने आपके लोग सभा करते हैं तो 36 आपकर ऑप्सण दी राइठ हो जाएगा तो अभी सेवन नमर क्रेंदम्र कौशन है उच्पन नीयाले में कितने न्याधिश होते हैं तो अपके न्याधिश देखने को मिलते हैं तो तो प्रफम बित आयोग का गठन कब किया गया तो प्रफम बित आयोग का गठन वो कब किया गया था दुबार सुनने से किया गया तो प्रफम बित आयोग का गठन कब किया गया था उसका एक तालेस नमर का कुष्टन है कि निमने में से कौन चीनी का मुख्य उतपातक देश को इंसाब का भारत हो जाएगा देखने को मिल जाएगा देन आपका 42 नमर कोष्टन है कि सुमेलित करना है नहीं सही का सह करना है तो आपका पहले सब्सक्राइब करते हैं तो जैगोंड से बहुत करेंगे तो आपका होता है का गंगई कॉंड से और राजा धिराज फॉस्ट एक से रिलेट करेंगे तो आपका फॉस्ट से हो जाएगा बिजे राज्येंद्र से राज्येंद्र से राज्येंद्र से राज्येंद्र से और आपका बिक्रम चोल जो हो जाएंगे वो किसे हो जाएंगे त्याग पांच चार एक दो तीन तो यह आपका मुस्ट इंपोर्टन क्वेश्चन है यह जो आपका मिलान करवा है हमने यह मुस्ट इंपोर्टन इसे देख लेना अब एक बार उसके बाद अगले आगे बढ़ते हैं फुर्टी थी नंबर का क्वेश्चन आपका क्या है निमनेसे सोने का सरवाधी पुतपाद Shakt करने वाला देश कुन सा है उसका इस नंबर क्वेश्चन है कि कि छोल सासक के सासनकाल में भूमी का सरवेक्षन किया गया था तश्राजसय का नाम दिया हुआ है तो दूसरा और तीसरा किया गया था उसके बाद आपका 45 नमर का कुछतित है तो कोन सन अगर डेन्यूब नदी के किनारे इस्थित है नहीं है यहाँ पूछा है आपका विद्यशी मुद्रा का क्रे विक्रे किस बैंक द्वारा नियंतित होता है तो आपका अर्ब्याई इंडिया के द्वारा होता है तो आपका बी विल्कुल राइट हो जागा 46 नमर के क्वेश्चन का और मार मुगाव पत्तन किस राज में इस्तित तो गोवा आपको गोवराज में आयौ थे κα स्टेट्व होता है तो बिल्कुल राइट हो जाएगा याडड के भीटामिन के कमी से होता है तो और Выट्मिन व Ini बिल्कुल राइट हो जाएगा 50 नमर करकी किस चुम्मक का चुम्मकत तो किस से दूर किया जाता है थो चुम्मकत तो खतम हो जाएगा पचास का उप्सटां सिटें अजायकर मिक्षान 151 त्रीओं का तो वना होपन के दोड़ा जा सकता है कि उनाइटेर निसन फ्रेमुवर क कंवेंशन ऐन क्लाइमेट चेंज यूएन एफ सी सी यानि यूनाइट नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ओन क्लाइमेट चेंज के स्थाबना की गई थी उसके बाद तो फिफ्टी सी नमबर को चेंज ने कि तीर पर नमबर का वरियम के चुनाओ के लिए निमने लिखित में से किस योगता की जिवरोत नहीं थी तो उप्संप्टी आपका बिल्कुल राइट होजाएगा समाज के केवल तीन वर्गों कि सदस्था क्या हो सकता नहीं थी चमुन सब्सक्राइब क्या हो जाएगा यहीं थोटे दियर आपका फिफ्टी फाइब नमबर को क्या है आपका कलिंग युद्ध का निमने लिखित में से कौन सब परड़ाम सही नहीं है तो मौर सेना में कट्वती कर दी गई थी आपका उप्संट ली हो है वो देखने को मिलता है ही नहीं था उस टाइम पर उसके बाद होगा शेपर नमबर का हर्मिट आप सिमला किसे कहा जाता है तो हर्मिट आप सिमला किसे कहा जाता है और भारते नेशनल इंडिया नेशनल कॉंगरेस के स्थापना 1850 में की गई थी तो इसके प्रथम मंद्धिक्ष जो थे वो कून थ वोगुण हारे ही आपका नेशनल इंडिया नेशनल कॉंगरेस के स्थापना की गई थी और उसके बाद आघता है गोपाल कृष्ण पर खुले ने वाई स रायक करण की तुर्म नकिस्थे की घ जी ने लोक माता है मर्विंद भोस ने अगनी सिखा कहा तो आपका मार्ग्रेट नोबल मार्ग्रेट नोबल को उन्हों ने ये कहा था उसके वाद फिप्टिनेंद नमर को उसने के वर्स 1906 के कलकत्ता में हुए कॉंग्रेस अद्वेशन में सर्फ प्रथम किसने सुराज की मांग की थी तो दादा भाई नोबल जी किस और नाम से जानते हैं तो ग्रेट ओल्ड मैन भारत के ग्रेट ओल्ड मैन की नाम से गिने जाना जाता है नल्ड मैन तो फुट्टिनाइंद कत्षाट अरे नोट दाधा भैट नोडीजी को उसके प्रथम लिफ्यविज्व समय किसको किसको recruiting sergeant कहा गया तो पथम विस्यूद्र के जो समय है वो किसको recruiting sergeant कहा गया आपका महत्मा गांधी यह नियों पर देखने को right मिल जाएक महत्मा गांधी ने कहा था और कि कि किसको mother of Indian revolution कहा जाता है कि मुस्लिम लीग ने किस वर्स मुक्ति दिवस मनाया था तो मुस्लिम लीग ने जो है वो किस वर्स आपका मुक्ति दिवस मनाया था तो वर्स बैठक आपकी 9 December 1946 को सम्मिधान की पहली बैठक वी इसके बाद 64 नमर को क्रशन है कि दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रणाली का प्रारंद वो किस ने किया था तो इल्टुतमिस यानी इल्टुतमिस ने करवाया था उतके बाद टॉमस रोग किसके समय में भारत आया था तो त आया था जिसने करा रहा हूं मोस्ट इंपोर्टन्ट है आप इन्हें देखकर जानाओ पेपर में टॉमस रोग किसके समय में वारत आया था तो जहां कि यानी 65 भी बिल्कुल राइट हो जाएगा उसके बाद राचत नमबर गया जपति प्रणाली का जनम दाता कौन था तो जपति प्रणाली का आपको जनम दाता टोडर मलेनी 66 का उपसंसी बिल्कुल राइट हो जाएगा उसके समुगल समराट को जिन्दा पीर कहा जाता था और रंग जीब को जिन्दा पीर के नाम से जाना जाता था उसके बाद नमबर के लोधी वन्स के कि सासक ने सरवम्राजधनी से किया साथ प्रणाजधनी से अग्रास्थानांतित किया तो वह कूंद आपके शिकंदर लोधी इनों सबसे पहले यह काम किया था उसके बाद अतर नमबर के वहाँ भारत का राश्ट्री आदर्स वाहक सत्त्य में उस्यक कहां से उद्रित है भारत का को माना जाता है तो यह बिल्कुल राइट हो जाएगा किस ग्राह को लेटा हुआ ग्राह कहा जाता है तो किस ग्राह को लेटा हुआ ग्राह कहा जाता है तो अरुन आपको अरुन ग्राह को लेटा हुआ ग्राह कहा जाता है तो अरुन अरुन ग्राह को लेटा हुआ ग्राह कहा पहुंचने को पहुंचने में कितना समय लगता है तो आर्थ पर पहुंचने में पहुंचने में लिखे दमें से कुन सा से बैस्टिक तापन का प्रभाव है तो आपका बी और सी देखने को राइट मिल जाएगा समुदतल का उपर उप्षना महासागरी धाराओं की परकेटरि में परिवर्तन उसका देखने है कि छेतफल की देश्टि से बिश्चु का सबस भगी रती नदी पर बना हुआ । श्यारी बादा आपका पस्चिंप मंगाल ने जबी देखने पर बना हुआ है अस्य नंबर का व्युज्चन है उसके बाद भारतिय करण के इस्थापना कब की गई थी तो भारतिय करण के स्थाबना आपका बहर सुनी सु चौरासे में क की गई थी यानि आपका 80 नंबर का option D बिल्कुल राइट हो जाएगा एक 80 नंबर का question है कि भारत में किसी मोल ले आयो कि किस देश को जो है यूरोप का भारत कहा जाता है तो इतली को जो है यूरोप का भारत कहा जाता है उसके बाद 84 नंबर का है कि भारत के किस राज्य में लाख का सरभाजी गुत पादन होता है तो आपका 84 नंबर को जाएगा जाएगा जो सबसे बड़ी सहाइक नदी है वह कौन सी आपकी तो यमूना सबसे बड़ी सहाइक नदी की उसके बाद आते हैं 858 नंबर को जान है आपका पारिस्थेतिक तंत्र याण फारिस्थेतिक की तंतर के अंत्रगत एक पोशन अस्तर से दूसरे स्थानांतर होता है भारत में इलाइची का सरवाजी बत्पादक राज आपका केरल में सबसे जादा इलाइची आपका उत्पादन होता है तो आपको इसमें से बताना है कौन सा कतन आपका सत्य नहीं है तो आपका यहां पर उसंडी यह प्रूपक के में से कुई नहीं आपका यह सारे सही है चोल समराज की आयकर सत्य बड़ा सोथ भूमी कर था ग्रामीट शेत्रों में लेंदेन का माद्यम धान था वभी देशी व्यापार है तो महावली पूरंबसक कावेली पटनम मात्वोड बंदर बंदर गाह थे सही है उसके बाद देखते है नबडे नमर कर《सेहुमत सेंशक थे गाह,场 सरवाजिक प्रषयती के पृष्च्रम राज की प्रतिमा थी तो आपका उप्शन बी यहां पर देखने को राइट मिलेगा एक दो तीन आपके तीनों राइट है उसके बाद है कथन ए चोल प्रसासन की मुख की विशेष्टा अस्थानिस वसातन को प्राप्त स्वायत्या थी कारण आर परांतक के प्रांतक प्रतम क उत्तर मेरूर अभिलेग से चोल प्रसासनिक प्रणाली की जानकारी मिलती है नीचे देगे खुछ से सही का आपका उत्तर पताना है यहां से यहां पर आपका उप्शन ए बिलकुल राइट हो जाएगा उसके बाद सोडियम को कहां रखा जाता है सोडियम को आपको मिटी के टेल में लखा जाता ही सोडियम आपने के साथ कि दिया कर कि आपका आग बदल जाता है इसे पढ़ा के नहीं दगने लगते है यह से और कू निलहिए कर नहीं है तो आपका सहकारी क्रिशी जो है 93 ख废्यी जो तो आपको बाहती किसी की निम पातकता का कारण नहीं है उसके निटी फॉर्थ नमेर, शने अंतिक्स यात्यों को आकास का रंग जाए वह बिल्कुल काला दिखाए देता है तो निटी फॉर्थ का ओप्शन दी बिल्कुल राइट हो जाएगा, फिर निटी फॉर्थ का निट वोकर नॉजबेटाश्टार्राण परेंगरे स्थाबना भी थी दिए ऊसके बाद आ गया उसके बाद 99 के लिए प्रेचिलित हैं उसके बाद इस वीडियो का सबसे लास्ट क्रेट पूरा हो चुका है सारवजनिक या निजी छेत्रक में किसी उद्दम के वर्गी करन का क्या अधार है तो बी यहां पर देखने को रायट मिल जाएगा उद्दम की परिसंपत्यों का स्वामित तो यहां पर टोटल के टोटल में क्या हंड़ेट करवा चुका हूं और आपको वीडियो कर अच्छी नाम से आपका चैनल है तो आप जाकर आप प्लेलिस्ट में कबर कर जाएगा तो सारी के सारी वीडियो में प्लेलिस्ट में डाल चुका हूं तो आप जाकर आप उसे देख लेना तो थैंक्स पर वाच्छ